इसलिए एग्रेसिव हूं कि जम्मू एंड कश्मीर के पीओके को आप भारत का हिस्सा नहीं मानते हो क्या? एग्रेसिव ना हो, जान दे देंगे इसके लिए। क्या बात कर रहे हो आप? एग्रेसिव होने की क्या बात कर रहे हो? जान दे देंगे इसके लिए।
पीओके यानी कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। कश्मीर का कुछ ऐसा हिस्सा जो पाकिस्तान ने अपने अंदर ले लिया है, जिसे पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया है। आज हम बारीकी से जानेंगे कि कैसे भारत और पाकिस्तान के बंटवारे के समय में पाकिस्तान ने षड्यंत्र से कश्मीर के कुछ हिस्से को कब्जा कर लिया था। साथ ही जानेंगे कि कुछ ऐसे सुनहरे मौके जिनके द्वारा हम पीओके यानी कि पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर को वापस ले सकते थे, लेकिन वो मौके हमारे हाथ से निकल गए। और जानेंगे कि बारीकी से कि कैसे उन्नीस सौ सैंतालीस के दशक में जिन्ना ने षड्यंत्र के द्वारा पाकिस्तान के पीओके यानी कि कुछ हिस्से को कब्जा किया था। पूरी स्टोरी video के एंड तक सुने। कश्मीर टोटल 2.20 लाख किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है, जिसमें भारत के पास टोटल कश्मीर का 60% हिस्सा है, पाकिस्तान के पास 30%, साथ ही चाइना के पास 10% कश्मीर का हिस्सा है। कश्मीर में 370 धारा हटाने के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच कश्मीर को लेकर और भी मामला गर्म हो गया है, इसलिए पाकिस्तान आए दिन कश्मीर पर हमले करता रहता है ताकि वो अपनी सरहद बढ़ा सके, लेकिन इसके जवाब में भारत मुंह तोड़ जवाब जरूर देता है। आज से छिहत्तर साल पहले से हम शुरू करेंगे जब ये भारत, कश्मीर और पाकिस्तान का मामला शुरू हुआ था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत और पाकिस्तान के बंटवारे के समय में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सभी स्टेट को तीन ऑप्शन दिए थे। पहला ऑप्शन ये था कि आप भारत के साथ जुड़ जाए, दूसरा ऑप्शन था कि आप पाकिस्तान के साथ जुड़ जाए और तीसरा ऑप्शन था कि आप स्वतंत्र देश बन जाए। बहुत सारे राज्य थे वो पाकिस्तान के साथ जुड़े तो बहुत सारे राज्य भारत देश के साथ जुड़े, लेकिन अब तक सिर्फ एक राज्य बचा हुआ था जो ना तो भारत के साथ जुड़ा था, ना तो पाकिस्तान के साथ और ना ही बना था वो स्वतंत्र देश, वो था कश्मीर। उस समय कश्मीर के राजा हुआ करते थे राजा हरि सिंह। राजा हरि सिंह ने अभी तक कोई भी फैसला नहीं लिया था कि कश्मीर भारत के साथ आएगा कि पाकिस्तान के साथ में आएगा, क्योंकि उनके राज्य में बहुत सी प्रॉब्लम चल रही थी। बहुत से लोग कह रहे थे कि हमें भारत के साथ जुड़ना चाहिए, तो बहुत से लोग कह रहे थे कि हमें पाकिस्तान के साथ जुड़ना चाहिए। इन सभी के कारण उन्होंने अभी तक कोई भी डिसीजन नहीं लिया था। कश्मीर में चल रहे इन्हीं सभी विवादों को ध्यान में रख के मोहम्मद अली जिन्ना ने इन सभी मौके का फायदा उठाया और 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान की एक स्पेशल फोर्स को काबुली भेस में कश्मीर पर हमला करने के लिए भेज दिया। अब काबुली भेस में इसलिए भेजा ताकि सबको लगे कि कश्मीर पर अफगानिस्तानियों ने हमला किया है, लेकिन सबको पता चल चुका था कि ये पाकिस्तान की करतूत थी। अब अपने स्टेट की ऐसी हालत देख के राजा हरि सिंह नेहरू के पास पहुंचे मिलिट्री सेवा लेने के लिए, लेकिन जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें साफ मना कर दिया, आप India के हिस्सा नहीं है इसलिए हम आपको मदद नहीं कर सकते। और ऐसा बोल के उन्होंने राजा हरि सिंह को ये प्रस्ताव रखा कि आप India में जुड़ते हैं तो हम आपकी मदद जरूर करेंगे, और लेटर पेड पे साइन करवा लिए। कश्मीर में हालत बहुत ही खराब हो रहे थे। इन सबको ध्यान में रख के तुरंत ही मिलिट्री सेवा कश्मीर में भेजी गई और हमारे वीर भारतीय सैनिकों ने पाकिस्तान के सैनिकों को पछाड़ते हुए कई हद तक के कब्जे वाले एरिया को कवर कर लिया। भारतीय सैनिक पूरे कश्मीर के कब्जे वाले एरिया को वापस ले लेती, लेकिन तभी जवाहरलाल नेहरू ने एक बहुत बड़ी गलती कर दी। इकतीस दिसंबर उन्नीस नेहरू ने यूएन में जाके अपील करते हुए कहा कि यूएन पाकिस्तान से ऐसा कहे कि अपने सैनिकों को कश्मीर में ना भेजे और यूएन ने प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करते हुए एक जनवरी उन्नीस सौ उनपचास को सीज फायर का ऐलान कर दिया। न चाहते हुए भारत सैनिकों के हाथ बाँध दिए गए और भारत के सैनिक कुछ नहीं कर पाए। अगर उस समय नेहरू ने जाकर यूएन में अपील ना की होती तो ये मामला तभी निपट गया होता और पूरा कश्मीर आज भारत के पास होता, पर ऐसा हुआ नहीं। अब पाकिस्तान के पास कश्मीर का टोटल तीस परसेंट हिस्सा बचा हुआ था जो उसने कब्जा करके रखा था, लेकिन अभी भी पाकिस्तान को पूरा कश्मीर चाहिए था। सीज फायर होने के बावजूद भी कश्मीर पे उसने फिर से उन्नीस सौ पैंसठ में हमला किया जिसमें वो हार गया, लेकिन अभी भी वो नहीं माना। उसने उन्नीस सौ इकहत्तर में फिर से कश्मीर पर चढ़ाई की और इस बार ना केवल वो हारा बल्कि भारतीय सैनिकों ने पाकिस्तान के एक लाख सैनिकों को बंदी तक बना लिया था। उस समय इंदिरा गांधी पीएम थी और उन्होंने सेम नेहरू की जैसी बहुत बड़ी गलती की। इंदिरा गांधी ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री अली भुट्टो के कहने पर पाकिस्तान के एक लाख सैनिकों को छोड़ दिया। अगर उस टाइम पाकिस्तान के एक लाख सैनिकों को बंदी बनाकर रखा होता और इसके बदले पीओके की मांग की होती या फिर पाकिस्तान को युद्ध में हरा दिया होता तो पीओके हमारे पास पूरा होता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने एक लाख सैनिकों को ऐसे ही जाने दिया। इतिहास की इन दो बड़ी गलतियों के कारण पीओके कश्मीर का पूर्ण रूप से हिस्सा बन नहीं पाया। अब पाकिस्तान को पता चल चुका था कि भारतीय सेना उसे पूरा कश्मीर कभी भी नहीं लेने देगी, इसलिए उन्होंने हिंदुओं को मौत के घाट उतारा। लगभग सात लाख कश्मीरी पंडितों को मारा गया, मुस्लिमों की आबादी बढ़ाई, मस्जिद बढ़ाई, सिया मुसलमानों को जम्मू कश्मीर से भगाया गया और उनकी सहायता से पाकिस्तान के झंडे अपनाए ताकि इंडिया प्रेशर में आके जम्मू कश्मीर का मामला खत्म कर दे और कश्मीर पाकिस्तान को सौंप दे अमन शांति के लिए। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। नरेंद्र मोदी ने 370 हटाया, आतंकवाद को कम किया और जम्मू कश्मीर में अमन शांति का माहौल फैलाया। अब अगर आपको जानना है कि भारत पीओके को कैसे वापस लेगा, पार्ट टू video जरूर देखें और सब्सक्राइब करें अपडेट के लिए।